गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स देखिए, आज मैं आपको जो आपके यूनिट टेस्ट स्टार्ट हैं, उनको आप कैसे अटैम्प्ट करेंगे, मैं आपको वो बता रही हूँ। ठीक है जी? देखिए, सबसे फर्स्ट आपका कल फिफ्टीन डेट को फर्स्ट पेपर है तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे? डेट। उसके बाद डे कौन सा है कल हमारा? ट्यूसडे तो आप लिखेंगे ट्यूसडे। नेक्स्ट यूनिट टेस्ट। ठीक है जी? उसके बाद बेटा सभी बच्चे अपना क्या लिखेंगे? पेज पे नेम, अपना नाम, फादर्स नेम, अपने पापा जी का नाम, क्लास आपकी फर्स्ट है, section, super, star, moon, earth, Mars, जो आपका सेक्शन है उसके साथ में आपका सेक्शन। जिस बच्चे को सेक्शन नहीं पता कोई बात नहीं, आप फर्स्ट क्लास लिखेंगे सिर्फ। सब्जेक्ट आपका मैथ्स का पेपर है फर्स्ट तो मैथ्स, सेकंड ईवीएस है तो ईवीएस। ठीक है बेटा, सभी बच्चे पेज पर नेम, फादर्स नेम ज़रूर मेंशन करेंगे, अदरवाइज़ हमें नहीं पता चलेगा कि ये किस बच्चे का टेस्ट पेपर है। ठीक है बेटा, अगर आपका एक पेज पे आपका पूरा पेपर कवर हो जाता है इट्स ओके. अगर आप सेकंड पेज पर अपना टेस्ट पेपर कर रहे हैं तो उस पर भी अपना आप नेम और फादर नेम ज़रूर मेंशन करेंगे। आप चाहे टू पेज पे वर्क कर रहे हैं चाहे थ्री पेज पे वर्क कर रहे हैं, आप जितने भी पेज पे वर्क कर रहे हैं सभी पर आप नेम, फादर्स नेम अपना ज़रूर मेंशन करेंगे, जिससे हमें ये पता लग सके कि ये आपका ही पेपर है। ठीक है बेटा, देखिए आपको क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा, आप उसमें सिर्फ कैसे लिखेंगे। जैसे आपका फर्स्ट क्वेश्चन है टिक द करेक्ट वर्ड, आपने हेडिंग लिखी क्वेश्चन नंबर डाल के। उसके बाद आपका फर्स्ट क्वेश्चन है I hold my bag with my dash. ठीक है, आपको ऑप्शन दिए हैं हैंड्स एंड लेग्स, तो आपका क्वेश्चन का आंसर क्या है? हैंड्स। तो आप क्या लिखेंगे? आंसर नंबर वन हमारा आंसर है हैंड्स। ठीक है, उसी लाइन में आपका स्पेस बचा हुआ है तो आप क्वेश्चन नंबर टू यहीं पर लिखिए, नेक्स्ट का आंसर जो भी है आपका, जैसे मैंने लेग्स लिखा, सेम अगर स्पेस बचा हुआ है तो ऐसे ही नंबर थ्री नेक्स्ट का आंसर। अगर स्पेस नहीं है तो कोई बात नहीं, नीचे आ जाइए आप। ठीक है बेटा, ऐसे ही क्वेश्चन नंबर टू हेडिंग लिखेंगे आप, write the meaning of the following words, आपकी हेडिंग है तो आप लिख देंगे राइट द मीनिंग. ठीक है, जैसे फर्स्ट का हमने लिखा गर्दन, सेकंड इसी लाइन में कमरा, थर्ड छत, ऐसी जैसे और कोई है आपका शरीर। अगर आपके एक लाइन में टू वर्ड मीनिंग आ रहे हैं, ठीक है, नेक्स्ट लाइन में टू।
ठीक है बेटा। उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है, मान लीजिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एमसीक्यू, तो आप हेडिंग लिखेंगे एमसीक्यूज़, बस इनफ। ठीक है, आप एमसीक्यूज़ क्वेश्चन नहीं उतारेंगे, आप सिर्फ क्वेश्चन को पढ़ेंगे। जैसे आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, मान लीजिए where does Renu's father work, कि रेनू के पापा कहाँ काम करते थे, तो हमारा आंसर क्या, hospital. First number one hospital. आप नंबरिंग ज़रूर लिखेंगे आंसर लिखते टाइम क्वेश्चंस की। ठीक है, जैसे हमारा आंसर नंबर वन है तो नंबर वन, हम टू का आंसर लिख रहे हैं तो नंबर टू मड, थ्री का आंसर लिख रहे हैं तो नंबर थ्री ट्वेंटी सिक्स। देखिए मैंने एक ही लाइन में लिखी हैं थ्री आंसर्स, ऐसे ही आपको लिखने हैं। ठीक है बेटा, ऐसे आपका टाइम भी बचेगा। ओके बेटा, नेक्स्ट जैसे हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर मैचअप्स, आपने हेडिंग लिखी मैचअप्स तो आपको बेटा उतारने पड़ेंगे। ठीक है, जैसे आइज़ है, आइज़ को आप कैसे मैच करेंगे, आइज़ से सी। ठीक है, ears hear, nose smell, skin feel, tongue taste. ठीक है बेटा, टंग क्या है, टेस्ट। आप इसको क्या करेंगे, मैच करेंगे आपस में। नेक्स्ट देखिए, जैसे क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा चेंज द जेंडर्स. मैंने दोनों मिक्स की हैं इंग्लिश और ईवीएस, आपको सिर्फ पैटर्न बता रही हूँ, समझा रही हूँ कि आप कैसे अटैम्प्ट करेंगे। ओके बेटा, चेंज द जेंडर्स, अगर स्पेस बच रहा है आपका तो इसी में ही आप लाइन डालेंगे, नेक्स्ट साइड लिख देंगे नंबर्स। क्वेश्चन नंबर डालना है, ये फाइव है तो ये सिक्स। ठीक है, यहाँ लिखा बॉय, बॉय का girl, horse, mare, sir, ma'am, ऐसे ही जितने आपके हैं ऐसे ही लिखेंगे। ऐसे यहाँ पे house, houses, bus, buses, star, stars, अगर और हैं तो यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है बेटा, अगर ऐसे आपको देखिए, अब मेरा खैर मेरा रजिस्टर का पेज है थोड़ा बड़ा है देख, लेकिन मेरे यहाँ पे कितने क्वेश्चंस आ गए, सिक्स। इसी तरह से आपको करना है, आप क्वेश्चंस नहीं उतारेंगे, आप सिर्फ क्वेश्चन नंबर डालेंगे, उसकी हेडिंग लिखेंगे और सिर्फ आप आंसर आंसर देंगे। ठीक है बेटा, और राइटिंग सबकी साफ, बिल्कुल सफाई से करना है। हर एक पेज पर आप अपना नेम और फादर नेम ज़रूर मेंशन करेंगे सभी बच्चे। ओके बेटा, ठीक है, I hope कि आपको समझ में आ गया है कि आपको अपना यूनिट टेस्ट कैसे अटेम्प्ट करना है। ओके बेटा।